तुमको क्या लगा कि क्या मैंने हीरो ब्राइन एसएमपी खेलना छोड़ दिया है या फिर मुझे यहाँ पर खेलने से डर लग रहा है? तो अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हो तो शायद तुम लोग कहीं ना कहीं सही बिल्कुल भी नहीं हो, क्योंकि ना ही मैंने कभी हीरो ब्राइन एसएमपी छोड़ा है और ना ही कभी छोड़ूंगा। हाँ, वो बात अलग है कि इस एसएमपी में पास्ट में हम लोगों ने कुछ धोखे करे हैं और हमारे साथ भी बहुत से धोखे हुए हैं। अब इतना सब कुछ होने के बाद मुझे एक चीज तो पूरी समझ आ गई है कि यहां पे किसी पे भी भरोसा नहीं किया जा सकता, इंक्लूडिंग मी। <laughs> अब यार देखो, मेरे पास ना ज़्यादा कुछ खोने को है नहीं। पहले डर रहता था कि अगर बाय चांस मर गए तो अपना ये आर्मर खो जाएगा, अपने वेपन्स खो जाएंगे, बट अब अपने पास एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, टोटल पांच अलग-अलग आर्मर और वेपन्स आ चुके हैं। और अब मैं बन चुका हूं एक इंडिपेंडेंट प्लेयर। पहले क्या होता था, अगर मुझे शुगर केन चाहिए होता था तो मैं किसी और के फार्म पे जाता था, विलेजर से कुछ ट्रेड करना है तो किसी दूसरे के विलेजर्स के पास जाता था। बट अब वो टाइम चला गया, अब मेरे पास अपना सब कुछ है, एक आयरन फार्म, एक गोल्ड फार्म, एक्सपी फार्म, सब कुछ मेरे पास अपना पर्सनल है। खैर एक बार आप लोग बाहर का नज़ारा देखो। आप लोग सोच रहे हो कि यार इतना सब कुछ कह रहा है, बट आखिरकार है कहाँ पे? ये तो मेरा पुराना बेस है ना, ये सिर्फ दिखावे के लिए है। मेरा असली बेस मैंने छुपा रखा है, वहाँ पे भी चलेंगे, बट हाँ इस जगह की याद आ रही थी तो मैं चला आया यहाँ पे। बाकी इन सब जगहों के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको अच्छे से याद है यहाँ पर क्या क्या नहीं हुआ। हर एक तरीके की लड़ाई हमने यहाँ पे लड़ी है। Let's go, मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। सब लोग यहाँ पर अपने अपने बेस बनाकर बैठे हुए हैं, मुझे मालूम है कोई दिक्कत की बात नहीं है उसमें। हम लोगों का बेस जो है वो कुछ ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा खतरनाक है देखने में या फिर बहुत बड़ा है, बट हाँ अपना बेस है एक जन्नत, उसे मैंने बनाया है अंडरग्राउंड पूरा छुपा के, ताकि वह किसी को भी इतनी ईजीली ना मिले। और मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मैं इस वीडियो में भी वहां पर जाते हुए ना दिखाऊं। ऑल राइट गाइस, तो अभी मैं पहुंचने वाला हूं अपने सीक्रेट बेस पे, जहां पे मैंने अपना सारा का सारा खजाना, अपने सभी वेपन्स, अपने सभी आर्मर्स छुपा के रखे हुए हैं। तो देख लो भाई, यही है वो जगह। बट वेट, अभी आप लोग सोच रहे होगे कि आखिर ये तो एक लावा पूल है, बट हाँ गाइस यही है अपना बेस। लेकिन इसमें जाने के लिए मुझे लावा पूल में जंप मार के एक प्यारा सा क्लिक करना है और ये हम लोग आ गए एक जन्नत में। यहाँ एक अलग ही शांति है। बट अभी आप लोग जब इस जगह को अंदर से देखोगे ना, मैं गारंटी दे रहा हूँ आप लोग हैरान होने वाले हो। वैसे अगर आपको ये एंट्रेंस अच्छी लगी हो लावा पूल में जंप मार के एक अलग ही जुगाड़ू तरीके से, तो इस वीडियो को जाके लाइक जरूर करना। वैसे मुझे अच्छे से मालूम है अगर कोई दूर से देखेगा वो भी कहेगा भाई लावा पूल में कूद क्या, वैसे दूर से कोई देखेगा ही क्यों, उसको फोड़ दिया जाएगा जो दूर से देखेगा। बट हाँ ठीक है, अभी जल्दी से अंदर चल के मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलो गाइस, टाइम आ चुका है। ओ हेड बे, हाँ तो टाइम आ चुका है अपने सीक्रेट बेस को रिवील करने का। Let's go, three two वन। तो ये है गाइस अपना सीक्रेट बेस, जिस बेस को बनाने में तो उतना टाइम नहीं लगा, बट उसकी ये जगह बनाने में सच्ची में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया है। Let's go, अभी फटाफट से मैं आपको अंदर चल के दिखाता हूँ कि आखिरकार मैंने यहाँ पे क्या क्या किया है। Let's go. तो ये है एक बहुत ज़्यादा जाइंट लश केव, जो कि इतनी ज़्यादा जाइंट थी नहीं, ये एक कस्टम लश केव है जिसको मैंने टी एन टी ड्यूपर के थ्रू एक बहुत बड़ा एरिया तोड़ के कस्टमली बनाया है। फटाफट से भी मैं आपको नीचे चल के दिखाता हूँ कि आखिरकार यहाँ पे क्या क्या है। ये जो आप डायमंड देख पा रहे हो ना, <laughs> ये मैंने लगाए हैं, यहाँ पर स्पॉन नहीं थे। और इधर अपने पास प्यारे प्यारे डॉग्स हैं जो कि मैंने अपनी सिक्योरिटी के लिए रखे हुए हैं। दूर दूर तक आपको कोई भी मॉब यहाँ नजर नहीं आने वाला, क्योंकि चारों तरफ अच्छे से ग्लो स्टोन लगा के मैंने रोशनी करी है। सामने एक प्यारा सा पेड़ बनाया है जिसके पास अभी मैं आपको चल के दिखाने वाला हूँ। बाकी ये देखो इधर किस तरीके से जो हरे हरे ड्रॉप्स है उड़ते रहते हैं, जो मेरे को बहुत प्यारे लगते हैं। बाहर अपना लामा है प्यारा सा, जिसके पास एक चेस्ट है, उसमें सामान वामान रखा हुआ है थोड़ा। इधर पांडा है, आसपास कैट्स भी हैं। क्रीपर के लिए मैं इधर ले आया था, बट अभी वो नज़र नहीं आ रही कहाँ चले गई। खैर एक अंदर बैठा रखी है। अभी ये है मेरा प्यारा सा घर और इसके अंदर है अपना सारा का सारा इंपॉर्टेंट सामान जो भी मैंने इस बेस में छुपा के रखा हुआ है। खैर इसके अलावा एक बेस और है, बट हाँ वो मैं यहाँ पर रिवील नहीं करने वाला, क्योंकि मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि किसी को भी उस बेस के बारे में मालूम पड़े। टाइम आने पे बताएंगे। खैर ठीक है, अभी फटाफट से अंदर चल के मैं आपको दिखाता हूँ कि ये भली एक छोटा सा हट है, लेकिन इस हट के अंदर सब कुछ है। Let's go. ये करा मैंने गेट ओपन और सामने ही आपको चार नेदरराइट के मैक्स आर्मर नजर आ रहे होंगे, प्रॉपर ऊपर से लेकर नीचे तक। और सामने दो बेड हैं, या फिर आप इसे अपना थॉर्न भी कह सकते हो। दो दो बीकन है। वैसे मेरे पास टोटल चार बीकन है, लेकिन डेकोरेशन में दो ही अच्छे लग रहे थे, इसलिए यहाँ पर मैंने दो लगाए हैं। थोड़े बहुत मैंने अपने स्वॉर्ड एंड एक्स फाइट के लिए यहाँ पर रखे हुए हैं। जल्दी से अगर जरूरत पड़े तो मैं यहाँ से निकाल लूँ। एंड एंटर करते ही आपको चार पांच ऊपर ऐसे मस्त फ्लावर्स दिखने वाले हैं, इसे ब्लॉसम कहते हैं। और इसके ऊपर से देखो क्या मस्त ग्रीन ग्रीन ड्रॉप्स गिरते हैं, कितने प्यारे लगते हैं। और अपने बेस के अंदर मैंने बहुत सारे ड्रिप स्टोन लगाए हैं चारों तरफ, ताकि ये थोड़ी खतरनाक फील दे। ऊपर से लावा चू रहा है, देख रहे हो, लावा इस लकड़ी पे आके गिर रहा है। और अपने बेड के ऊपर क्या है, यहाँ पर मैंने ये ब्लॉसम्स लगाए हैं। यहाँ पर अपना प्यारा सा गोलम मैंने रखा हुआ है। हेलो व्हाट्सअप ब्रो। <laughs> ठीक है, यहाँ पर दो प्यारे प्यारे से डॉग्स हैं घर के अंदर भी, ताकि थोड़ी बहुत सेफ्टी रहे। इस तरह में थोड़ा बहुत एन्चेंटिंग एरिया, और एन्चेंटिंग से याद आया मुझे कुछ एन्चेंट करना, जिसके लिए मैंने चार बुकें ला के रखी हुई थी। लगे हाथ मैं इसको यहाँ पर रख के एन्चेंट कर लेता हूँ इस तरीके से। और ये सारी एन्चेंटमेंट्स मुझे लगानी है अपनी शवल के ऊपर। Let's go. मेरी शवल ये मैंने अभी नहीं बनाई थी, पुरानी वाली मेरे से गलती से ड्रॉप हो गई थी, then D spawn हो गई थी। बाकी कुछ कुछ छोटा मोटा सामान मैंने इधर भी रखा हुआ है, जैसे lodestone and stone cutter, smithing table, ऐसी छोटी मोटी चीजें भी मेरे पास बहुत सारी हैं। बाकी यहाँ भी मुझे यहाँ से एक ये शील्ड चाहिए होगी। क्या मस्त लग रही है ये, अपनी बैक से मैच होती है प्रॉपर। ये देखो, ऐसा लगता है ये वाली जो शील्ड है ये बनी हमारे लिए है। और अपने इस घर के सामने मैंने बनाया है एक कस्टम जाइंट ट्री, जो कि यार सच्ची में बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। वेट, मैं अभी ना आपको इसके पास ही लेकर चलता हूँ, तो अब आपको पता चलेगा कि आखिरकार इस पेड़ में क्या जादू है। यहाँ पर आते ही ना एक अलग ही अच्छी सी फील आती है, कॉज इसके ऊपर ये जो, अ, ब्लॉसम्स है ना, इसमें से देखो क्या मस्त तरीके से ग्रीन ड्रॉप्स गिरते हैं। और मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो मैंने आज तक माइनक्राफ्ट में जितने भी बिल्ड बनाए हैं, चाहे वो मेरा पुराने वाला टावर हो जो डिस्ट्रॉय हो गया था, चाहे वो हीरो ब्राइन एसएमपी का न्यू टावर हो, चाहे अपना पुराना बेस हो, सीक्रेट बेस हो, मुझे सबसे ज्यादा प्यारा और सबसे अच्छा बेस ये लगता है। वैसे अपना कासल छोड़ के, भाई कासल अलग चीज़ है, उसका कोई कंपैरिजन नहीं है, बट हाँ ये जगह भी यार कुछ कम नहीं है, बस दूर दूर तक ग्रीनरी ग्रीनरी है। म-, मेरा तो बस यही मन करता है कि यार इस जगह से बाहर मत जाओ, लेकिन क्या करें, कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको लेने यहाँ से बाहर जाना ही पड़ता है। बट हाँ इस बेस से गाइस मैंने चारों तरफ बहुत ज़्यादा सीक्रेट टनल्स निकाली हुई है जो कि किसी ना किसी के बेस में जाती है, लेकिन उन टनल्स का मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करता क्योंकि मैं नहीं चाहता वो किसी को भी पता चले और मैं उन टनल का कोई गलत इस्तेमाल करना भी नहीं चाहता। फिलहाल अभी इस बेस से बाहर निकलते हैं। इस बेस से बाहर निकलने के लिए ना ये मैंने सीढ़ी बनाई है, ये थोड़ा सा आपको अजीब सा लग रहा होगा बट यप ये मैंने <laughs> प्रॉपर ऐसे सीढ़ी बनाई है कूद कूद के जाने के लिए, ताकि थोड़ा सा एक अलग फील आए, पता तो चले कि हम लोग किसी एक मस्त ग्रीनरी वाली जन्नत में जाने वाले हैं। वैसे गाइस इस जगह को देख के आपको कैसी फील आई मुझे कमेंट्स में जाके यार जरूर बताना। वैसे गाइस जिस तरीके से मैं इस बेस में एंटर हुआ था ना, लावा में कूद के माइन कार्ट में बैठ के एक अलग ही यूनिक तरीके से, आ, तो इसमें से बाहर निकलने का रास्ता भी कुछ यूनिक ही होने वाला है। ऐसा नहीं होगा हम लोग ऐसे दीवार तोड़ के निकल जाएंगे या फिर कोई पिस्टन खोल के निकल जाएंगे। यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता थोड़ा सा डिफरेंट है, उसके लिए हमारे पास ये ट्राइडेंट होना चाहिए। तो मुझे करना बस क्या है, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ना पानी रखा हुआ है और इस पर ट्राइडेंट यूं मारना है इस डायरेक्शन में ताकि मैं जलता हुआ बाहर आऊँ, बट लगे हाथ बुझ भी जाऊँ। तो ये भी आपको अगर मस्त लगा हो तो बताना मुझे। मैंने इस चीज़ की ना अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया ताकि मुझे कभी भी इमरजेंसी में छुपना हो तो मैं डायरेक्ट यहाँ से अंदर एंटर हो सकता हूँ अपने बेस में और किसी को कुछ मालूम ही नहीं पड़ेगा। और बाय चांस मुझे फटाफट से हील करके बाहर निकलना हो तो मैं इस तरीके से बाहर भी निकल सकता हूँ। Let's go. और अगर हर कोई बंदा आना चाहेगा मेरे को देख के तो उसके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है, क्योंकि लावा में कहाँ क्लिक करना है किसी को कैसे मालूम। तो चलो गाइस आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। I hope आपको मेरा हीरो ब्राइन एसएमपी का सीक्रेट बेस जरूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जाके लाइक करना, इस वीडियो पर एम करते हैं 4 लाख लाइक के लिए। बाकी हाँ, जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट से पीवीपी डेविल का स्वर उठा के बजा दो सब्सक्राइब के बटन पे, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट तबाही के साथ।